नमस्कार दोस्तों, Medicine World Channel में आप सभी दोस्तों का दिल से स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके आया हूँ nano fast gel के बारे में। दोस्तों ये जेल की मैं पूरे जानकारी दूंगा, कौन कौन स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं, इसको जो लगाने के सही तरीके क्या होती है, इसका प्राइस और इसका कंपनी के बारे में भी जानेंगे दोस्तों। दोस्तों वीडियो का अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। दोस्तों इससे पहले मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नया विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह आपको हिंदी में मेडिसिन रिव्यू इस चैनल में देखने को मिलेगी। बात करते हैं दोस्तों इसका कंपनी के बारे में। इसको जो प्रोडक्शन करती है फार्मेट लिमिटेड, इसको जो प्रोडक्शन करती है जो कि इंडिया की एक बेहतरीन फार्मास्यूटिकल कंपनी है। प्राइस की बात करें एक सौ पैंतालीस रुपया इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि आपको किसी भी मेडिसिन स्टोर से आसानी से मिल सकती है दोस्तों। और इसका कंपनी की जो मार्केटिंग करती है, जो अपोलो फार्मास्यूटिकल इसको जो मार्केटिंग करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों ये थर्टी ग्राम जो एक ट्यूब में दिया गया है, जो कि बेहतरीन पैकिंग के साथ कंपनी ने प्रोवाइड की है। बात करते हैं दोस्तों इसका कंपोजिशन की, इसमें जो absolute alcohol, diclofenac sodium, menthol and menthol salicylate इसमें जो ऐड किया गया है। बात करते हैं दोस्तों इसका लाभ के बारे में, कौन कौन स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं, जो कि वीडियो में हमारा मेन टॉपिक है। इसका जो मेन लाभ होती है जॉइंट पेन, अगर आपका किसी जॉइंट में अगर दर्द की समस्या हो, जैसे कि आपका घुटने में, कोहनी, रिस्ट वगैरह में जिस तरह की दर्द की समस्या हो, तो इस स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको स्पॉन्डोलाइसिस जैसे बीमारी में पीड़ित है, वो कंधे में दर्द होने की जो समस्या रहती है, तो इस स्थिति में जो मालिश करने से आपको राहत मिलती है। इसके अलावा अगर आपको पीठ के दर्द में जो समस्या है, यानी कि आप सुबह उठने के टाइम जो दर्द होती है, तो इस स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको किसी तरह की मोच लगी है तो इस स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको किसी तरह की खेलने के दौरान चोट लगी है तो इसे लगाने से आपको बेहतरीन जो लाभ देखने को मिल सकती है। इसके अलावा अगर साइकिल में या गाड़ी में किसी तरह की आप गिर जाती है, जिसके कारण से अंदरूनी चोट आती है, तो इसे लगाने से ये लाभ देती है। दोस्तों ये जो एज हो जाने पे जो घुटने में ज़्यादा दर्द की समस्या होती है, जिसमें जॉइंट पेन होने की समस्या रहती है, जैसे कि ठंडे के मौसम में ये जो समस्या देखने को ज़्यादा मिलती है, तो स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों nano fast gel जैसे कि अंदरूनी चोट पे इसे यूज किया जाता है, इसे जो बाहरी जो स्किन पे चोट लगने पे इसे यूज मत करें, जैसे कि आपको स्क्रैच आती है, कट होती है, तो इसे यूज मत करें दोस्तों।
बात करते हैं दोस्तों इसे जो लगाने के एज के बारे में, जैसे कि सात साल से ऊपर एज होने पे इसे जो यूज कर सकते हैं। ये जो nano fast Gel है आपको किसी भी मेडिसिन स्टोर से मिल सकती है, आप अपने जाके आप खरीद कर ले सकते हैं। इसका जो कोई भी प्रेस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है दोस्तों। दोस्तों ये बेहतरीन जो पेन रिलीफ जेल है, इसे आप घर में ज़रूर रखें, ये आपको जो बेहतरीन लाभ देखने को मिलती है दोस्तों इस जेल में। बात करते हैं दोस्तों इसका लगाने के तरीके के बारे में, जो बहुत सारे लोगों में जो यूज करते हैं, जैसे कि उनको मालूम नहीं होती है ठीक से नहीं लगाने की, जैसे कि आपको किसी तरह की दर्द हो तो उसे यूज करने से पहले पहले उस स्थान को आप जो सेंक दीजिए, गर्म का सेंक, उसके बाद ये जेल को लगाने से आपको बेहतरीन जो लाभ देखने को मिल सकती है। दोस्तों ये जेल को दिन में तीन बार यूज कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आपको कम दर्द की समस्या हो तो रात को एक बार यूज कर सकते हैं दोस्तों। इसका कोई भी साइड इफेक्ट्स आपको देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों ये बेहतरीन जो जेल है जो कि मेरा अपने एक्सपेंस है दोस्तों। दोस्तों ये थी कुछ nano fast Gel के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर और जरूर मेरे बेल आइकन को प्रेस करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।